पूरी दुनिया इस वक्त खतरनाक महामारी कोरोना से एक बड़ी जंग लड़ रही है। दुनिया के 180 देशों में खतरनाक जानलेवा वायरस कोरोना अपने पैर पसार चुका है। सभी देश कोरोना से लड़ने के लिए लॉकडाउन लगा चुके हैं। पूरी दुनिया में कोरोना को लेकर तमाम तरह के एहतियात बरते जा रहे हैं, लेकिन इस बीच एक देश ऐसा भी है जहां कोरोना के चलते ना कोई लॉकडाउन है, ना ही इसका कुछ डर है। ये देश है belarus, जिसके राष्ट्रपति alexander lukashenko का कहना है कि देश में कोरोना से किसी भी नागरिक को नुकसान नहीं होगा। कभी vodka को coronavirus की दवाई बताने वाले अलेक्जेंडर का कहना है कि अब तक उनके देश में कोरोना से एक भी मौत नहीं हुई है और ना ही आगे किसी नागरिक की कोरोना से मौत होगी। अपने एक संबोधन में राष्ट्रपति alexander lukashenko ने कोरोना पीड़ितों को संबोधित करते हुए ये भी कहा था कि चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमारे देश में coronavirus से किसी की मौत नहीं हुई है, मैं इसे सार्वजनिक तौर पर कह रहा हूँ। देश में coronavirus से हुई मौत के आधिकारिक आंकड़ों को देखा जाए तो कोरोना से मरने वालों की संख्या 29 बताई जा रही है। वहीं 3000 से ज़्यादा लोग belarus में इस वायरस से पीड़ित हैं। लेकिन अलेक्जेंडर ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया है। उनका कहना है कि मरीजों को पहले से ही दिल की बीमारी और डायबिटीज़ जैसी परेशानियां थीं, जिसकी वजह से ये मौतें हुई हैं। इसलिए वो कहते हैं कि coronavirus से एक भी व्यक्ति की मौत नहीं हुई है और यदि कोई व्यक्ति सकारात्मक रहता है तो वो स्वस्थ हो जाएगा। राष्ट्रपति अलेक्जेंडर का ये भी कहना है कि उन्होंने वो दवाई ढूंढ ली है जिससे कोरोना का इलाज हो सकता है और कोरोना को पूरी तरह खत्म किया जा सकता है। हालांकि साफ तौर पर राष्ट्रपति ने दवाई के बारे में कोई जानकारी नहीं दी जिससे कोरोना का इलाज हो सकता है। जहां दुनिया के तमाम देश लॉकडाउन के साए में हैं, उसी बीच europe में belarus एकमात्र ऐसा देश है जिसने अपने फुटबॉल लीग को भी निरस्त नहीं किया और ना ही लॉकडाउन की कोई घोषणा की है। बल्कि राष्ट्रपति अलेक्जेंडर का कहना है कि vodka पीने, बकरियों के साथ खेलने और ट्रैक्टर चलाने से बीमारी खत्म हो जाती है। पिछले 25 सालों से अलेक्जेंडर सत्ता पर काबिज है और ब्रिटिश मीडिया में उन्हें वहां का तानाशाह बोला जाता है। लेकिन अलेक्जेंडर लगातार डॉक्टर और मानवाधिकार आयोग की बातों को अनदेखा कर रहे हैं और coronavirus को बिल्कुल भी गंभीरता से नहीं ले रहे। इससे belarus में बड़ी संख्या में लोगों की मौत हो सकती है।
WHO भी राष्ट्रपति अलेक्जेंडर के इस व्यवहार पर चिंता जता चुका है, लेकिन किसी भी कीमत पर राष्ट्रपति अलेक्जेंडर ने देश में लॉकडाउन लगाने से मना कर दिया है। उनका कहना है कि coronavirus से ज़्यादा फिक्र उन्हें देश की अर्थव्यवस्था की है। कई मायने में बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर की ये रणनीति गलत है। अब अपने राष्ट्रपति या कहें कि तानाशाह अलेक्जेंडर के इस फैसले का बेलारूस क्या परिणाम भुगतेगा, ये आने वाला वक्त ही बताएगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.